अभी यह प्रकरण निकल रहे, ज्ञानवापि का मुद्दा चल रहा है। अब इसे मुद्दे है, एक इतिहाष तो है, उसको उपदल नहीं सकते, वो इतिहास हमने नहीं बनाया, ना आज के अपने आपको हिंदू कहलाने वालों ने बनाया, ना आज के मुसल्मानों ने बनाया उस समय घटा इसलाम बाहर से आया आकर्मों को के हाथ आया उस आकर्मन में भारत की स्वतन्रता चाहने वाले व्यक्तियों का मनोधहिर या खचे करने के लिए देवस्थान तोड़े गए हज्जारो है हिंदू समाज का विशेश ध्यान जिन पर है विशेश रद्दा जिनके बारे में ऐसे कुछ है उसके बारे में मामले उठते है अब इसका विचार क्या करना ये मुसल्मानों के विरुद्धन ही सोचता है हिंदू आज के मुसल्मानों के उस समय पूर्वज भी हिंदू थे उन सब को स्वतंद्रता से चिरकाल तक वंजित रखने के लिए उनका मनोधहिरिया दबाने के लिए किया गया इसलिए हिंदू को लगता है कि इसका पुनर्द्धार होना चाहिए हम तो कुछ नहीं कहते हमने नौ नौमबर को कह दिया कि एक राम जन्व भूमिका अंदोलन था जिसमें हम अपने प्रकृती के विरुद्ध किसी आईती आसिक कारेंट से उस समय के परिस्टिती में सम्मिलित हुए हमने उस काम को पूरा किया अब हमको कोई अंदोलन अगरे करना नहीं है लेकिन इशूज अगर मन में है तो कुछ उठते है यह किसी के विरुद्ध नहीं है और विरुद्ध मानना नहीं चाहिए मुसलमानों ने तो नहीं मानना चाहिए हिंदों ने भी यह नहीं करना चाहिए अच्छे बात है ऐसा कुछ है आपस में मिल बैटकर सहमती से कोई रास्ता निकाले लिकिन हर बार नहीं निकल सकता इसमें कोर्ट में जाते है तो फिर कोर्ट जो निरने देगा उसको मानना चाहिए अपनी सम्विदान सम्मत न्याय ववस्था को पवित्र सर्वस्रेष्ठ मानकर उसके निरने हमको पालन करने चाहिए उनके निरने ओपर प्रश्ण जिन्न नहीं लगना चाहिए और ठीक है प्रतिकात्मक कुछ हमारी वीचे श्रद्धाती है इसे स्थानों के बारे में हमने का लेकिन रोज एक मामला निकालना नहीं या यह भी नहीं करना चाहिए हमको जगडा क्यों बढ़ाना है ज्ञानों आपी के बारे में हमारी कुछ रद्धाय है परमपरा से चलती आई हम कर रहे है ठीक है परुंतु हर मस्जिद में श्यूलिंग क्यों देखना वह भी एक पूजा है ठीक है बार से आई है लेकिन जिनोंने अपना ही है वो मुसल्मान वो बाहर से संबंदनी रखते हैं उनको भी समझना चाहिए यद्धे पूजा उनकी उधर की है उसमें वो रहना चाहते तो अच्छी बात है हमारे यहां किसी पूजा का विरोध नहीं सबकी मान्यता और सबके प्रति प्रवीत्रता के भावना है परंतु पूजा वहा की होने के बाद भी वोंशज वो हमारे प्राचीन सनातन कल से चलते आवे रुशी मुनी राजा क्षत्रियों के पूरवज है समान पूरवजों के वोंशज हम है परंपरा हमको समान मिली है शत्रु मित्र भाव हमारे लिए समान है देश के हर स्वातंत्रियुद्ध में हिंदुओं के साथ राष्ट्रिय वृत्ति के कुछ मुसल्मान लड़े है वो यहां के मुसल्मानों के लिए आदर्शे है अश्पाकुल्ला खान इबराहिम कान गार्दी इत्यास काल से चलता है